नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी। मेरा नाम है Himanshu Shrivastav और मैं आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास 12th की। जी हाँ, चलिए, तो क्योंकि आज पहली क्लास है तो हम इंट्रोडक्टरी क्लास पे बात करेंगे। आज हम सिलेबस के ऊपर डिस्कशन करेंगे, हमारा आगे पढ़ने का क्या अप्रोच होगा हम उस पर बात करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने पहले ही लिख दिया है यहाँ पे इंट्रोडक्शन टू इकोनॉमिक्स। तो अगर मैं आपके सिलेबस की बात करूं बच्चों, तो आपका तो देखिए जो सिलेबस है वो कुछ ऐसा है, आपको पढ़ना है इंडियन इकोनॉमिक्स या फिर आप इसे कह सकते हैं इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट। ये आपका कैरी करता है 40 मार्क्स और आपको पढ़ना है मैक्रो इकोनॉमिक्स जो भी आपका कैरी करेगा 40 मार्क्स और 20 मार्क्स आपका होता है प्रोजेक्ट। अगर मैं पुराने सिलेबस की बात करूं बच्चों, तो पहले 12th क्लास के अंदर माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स हुआ करता था, जो कि मुझे भी पसंद था पुराना सिलेबस अगर मैं पर्सनली बोलूँ तो। लेकिन नए सिलेबस के अंदर क्या किया, हमारा जो मैक्रो इकोनॉमिक्स है वो तो 12th में रह गया, लेकिन जो माइक्रो इकोनॉमिक्स है वो 11th क्लास में चली गई, जो होपफुली आप लोग पढ़ भी चुके हो। और इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट पहले हुआ करती थी क्लास 11th में, जो कि अब आ चुकी है क्लास 12। तो ये तो हो गई बच्चों सिलेबस की बात। अब पढ़ने का बच्चों अप्रोच क्या होगा, देखिए मैं ऐसा मानता हूं पर्सनली, जो भी बच्चा थोड़ी बहुत मेहनत करता है, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं, थोड़ी बहुत मेहनत करता है, वो आसानी से मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंदर मार्क्स ला सकता है। लेकिन एक कॉमन मिथ ये है, इंडियन इको का एक दो चैप्टर पढ़ करके बच्चों को ऐसा लगता है अरे ये तो बहुत आसान है। जी हाँ, ये बिल्कुल आसान तो है, लेकिन इसमें मार्क्स लाना थोड़ा मुश्किल है। ये इतना ज़्यादा थ्योरेटिकल है, थ्योरेटिकल तो है ही, लेकिन साथ के साथ कॉन्सेप्चुअल थ्योरी इसके अंदर है कुछ खास चैप्टर्स में, जो हम पढ़ेंगे तो देखेंगे, जैसे कि ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन। अब चेंज वो बच्चा ला सकता है जिसका इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे कमांड हो जाए। मैक्रो इकोनॉमिक्स पे तो लगभग लगभग हर बच्चा कमांड कर ही लेता है जो भी थोड़ी बहुत मेहनत करता है।
लेकिन जो इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में कमांड लाएगा बच्चों, वो चेंज क्रिएट करेगा, वो 90 प्लस का बच्चा बनेगा। एक और गलती इंडियन इको की ये होती है कि शुरुआत में बच्चे को लगता है ये तो आसान है, ये तो खुद से हो सकता है, वो इसको डिले करते चला जाता है, कल पढ़ूंगा कल पढ़ूंगा। थोड़ा बच्चे को बोरिंग भी लगता है। जैसे इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के कुछ चैप्टर मैं भी मानता हूँ बोरिंग है, जैसे कि मैं बात करूँ पोवर्टी वगैरह, तो उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं है, तो बच्चा लगता है आसान है। लेकिन बाद में यही चैप्टर्स भयानक रूप लेते हैं बच्चों। तो अब करना क्या है सर, आपने प्रॉब्लम तो बता दी, सॉल्यूशन भी बताओ। बिल्कुल बताएंगे जी सॉल्यूशन। देखिए, इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बच्चों ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको एनसीईआरटी को पकड़ के रखना है। इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में अगर आपने अपनी एनसीईआरटी को पकड़ करके रखा, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं आपको और कोई बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं। बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं, अलग-अलग किताबें खरीदते हैं, बहुत सारे सोर्सेज क्रिएट कर लेते हैं, लेकिन वही होता है कि किसी भी एक सोर्स पे कमांड नहीं करते। देखिए, दुनिया में कोई ऐसी बुक नहीं है जिसमें इतना कम लिखा हो कि आपके अच्छे नंबर ना आए। हर बुक अच्छी होती है, बस आपको कौन सी बुक पसंद आती है ये मैटर करता है। इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बच्चों हम सिर्फ एनसीईआरटी को फॉलो करने वाले हैं। थोड़ा बहुत जो एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं वो तो मैं आपको खुद ही बता दूंगा, लेकिन आपको एनसीईआरटी को पकड़ के रखना है। तो जब मैं इंडियन इको यहाँ पे स्टार्ट करूंगा तो मैं भी बिल्कुल एनसीईआरटी आपको पढ़ाऊंगा, एनसीईआरटी के एक एक शब्द का मतलब आपको क्लियर। अब बात करते हैं बच्चों मैक्रो इकोनॉमिक्स की। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स में बहुत सारी बुक्स हैं जो मार्केट में अवेलेबल है। ऑल्दो मैक्रो इकोनॉमिक्स की एनसीईआरटी खराब नहीं है, वो भी बहुत अच्छी है, कंटेंट वाइज वो थोड़ी कम है, तो मैक्रो इकोनॉमिक्स में कुछ साइड बुक्स की डेफिनेटली ज़रूरत पड़ती है। तो मार्केट में बहुत से पब्लिकेशन के बुक हैं, जैसे एक बहुत पॉपुलर बुक है संदीप गर्ग, उसके बाद बच्चों आप T R Jain, V K Ohri, ठीक है, ये सारी बुक मार्केट में अवेलेबल है। आप अपनी इच्छा अनुसार कोई भी एक book T R Jain, V K Ohri, Sandeep Garg या इनके अलावा भी अगर आपको कोई भी बुक पढ़नी है, और भी बुक्स हैं मार्केट के अंदर इलेवन ट्वेल्थ की, आप वो भी खरीद सकते हैं। लेकिन इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बच्चों फिर आपको इंसिस्ट करूंगा, एनसीईआरटी को नहीं छोड़ना, ठीक है। लेकिन मैं जो शुरुआत करने जा रहा हूं बच्चों, वो बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करने जा रहा हूं। तो आपकी हो सकता है 11th क्लास में थोड़ी टूटी फूटी इकोनॉमिक्स रह गई हो, घबराने की कोई बात नहीं है, हम यहाँ से बिल्कुल सब कुछ आपके लिए फिक्स कर। चलिए, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर लिखा हुआ है बेसिक। अब अगर मैं बात करूं इकोनॉमिक्स की बेसिक्स की, तो हम सभी जानते हैं 11th क्लास में हमने पढ़ा है।
सर जो इकोनॉमिक्स है, अच्छा कई बच्चों को ऐसा लगता है कि इकोनॉमिक्स जो है पैसा कमाना सिखाता है। जैसे बच्चे मेरी फर्स्ट क्लास में आते हैं और मैं उनसे पूछता हूँ इकोनॉमिक्स क्या है, तो वो ऐसे बोलते हैं सर पैसा, जीडीपी, एम्प्लॉयमेंट। बड़ी कंफ्यूजन है भाई, क्या असल में इकोनॉमिक्स है क्या? पूरी 11th क्लास निकल गई, 12th क्लास के अंदर चले आए, लेकिन कोई ये सवाल पूछ रहा है कि इकोनॉमिक्स क्या है तो जवाब नहीं है। देखिए इकोनॉमिक्स जो है ये मनी से रिलेटेड तो है, लेकिन इकोनॉमिक्स की नज़रों में मनी जो है वो भी एक रिसोर्स है। 11th क्लास में आपने पढ़ा होगा ना रिसोर्स के बारे में, है ना। इकोनॉमिक्स के नज़रों में मनी भी अपने आप में एक रिसोर्स। तो इकोनॉमिक्स सिखाता है resource management, resource management. Economics पैसा कमाना नहीं सिखाता है, उसके लिए तो दुनिया जहान का सब्जेक्ट है, आपका खुद का दिमाग है। इकोनॉमिक्स सिखाता है पैसे का सही, यदि आप पैसे का सही इस्तेमाल कर पाएंगे तो ऑब्वियसली आप बहुत पैसे कमा भी पाएंगे। तो इकोनॉमिक्स सिखाता है आर्ट ऑफ मैनेजमेंट। जैसे कि बच्चों आप अपने आसपास देखेंगे कि कुछ आपको ऐसी फैमिलीज दिख जाएंगी जिनके घर में पैसा तो बहुत आ रहा है लेकिन परेशानियां भी बहुत है, उनका कोई काम टाइम पर नहीं होता है और भी उनकी दिक्कतें हैं। शादी ब्याह करवाते हैं तो उनके यहाँ जो खाना बनता है वही कम पड़ जाता है, बदनामी हो जाती है, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन एक अदर साइड आपको दिखेगा कि कोई नॉर्मल सी फैमिली है लेकिन उसके घर में सब काम हो रहा है। अब देखिए, कम कमाने वाला अच्छी ज़िंदगी जी रहा है, ज़्यादा कमाने वाला ख़राब ज़िंदगी जी रहा है। तो अगर पैसा ही सब कुछ होता तो फिर तो कोई बात ही नहीं थी, जो पैसा कमाता वही सुखी होता। सुखी वही होगा, हैप्पी वही होगा जिसको आर्ट ऑफ मैनेजमेंट आता है। अब जरा चलिए आर्ट ऑफ मैनेजमेंट को सीखते हैं कि सर थोड़ा सिखाओ ये आर्ट ऑफ मैनेजमेंट से आपका क्या कहने का मतलब। देखिए अगर मैं एक एग्जाम्पल लूँ आपके साथ तो मैं दो लोगों को लेता हूँ, मान लीजिए मिस्टर ए हैं और इधर हैं मिस्टर मिस्टर ए और मिस्टर बी अपने पिताजी से कहते हैं कि पापा कभी आप दस रुपये देते हो, कभी आप बीस रुपये देते हो, कभी आप पचास रुपये देते हो, आप हमारे महीने की पॉकेट मनी क्यों नहीं फिक्स कर देते? तो पापा कहते हैं सोच ले, अगर महीने की पॉकेट मनी फिक्स करा दी तो बीच में मत आना मेरे पास। आप कहते हो कि कोई बात नहीं, फिक्स कर दो। तो दोनों की पॉकेट मनी, दोनों भाई हैं और दोनों की पॉकेट मनी हज़ार हज़ार रुपए फिक्स हो जाती है। अब इस हज़ार रुपए को बच्चों मैं रिसोर्स तो कह ही सकता हूँ, है ना। धरती पे हर जो चीज़ मौजूद है वो अपने आप में क्या है, रिसोर्स है। तो हज़ार रुपए इकोनॉमिक्स की नज़रों में रिसोर्स है। अब मिस्टर ए जो हैं, ये क्या करते हैं, अपने पूरे महीने का जो खर्च है वो नाइन हंड्रेड रुपीज़ में निकाल लेते हैं। तो जब ये अपने पूरे महीने का खर्च नाइन हंड्रेड में निकाल लेते हैं, इनके पास हो जाती है बच्चों सौ रुपए की सेविंग। लेकिन मिस्टर बी थोड़ा हमारी तरह है, खर्चीले हैं, हाथ नहीं, इनका महीने का जो खर्च है वो ग्यारह सौ हो जाता है। आप कहोगे सर जब लिया ही हज़ार था तो खर्च कैसे ग्यारह सौ? भाई उधार लिया किसी दोस्त से, भाई जिस दोस्त से उधार लिया है उसको चुकाना भी तो पड़ेगा। तो भाई ये तो माइनस हंड्रेड में चले गए। आपने देखा कि एक तरफ सेविंग बढ़ी और एक तरफ लाइबिलिटी बढ़ गई। चलिए कोई बात नहीं, अगला महीना फिर आया, अगला महीना फिर आया तो मिस्टर ए को हज़ार मिला और मिस्टर बी को भी हज़ार मिला। लेकिन मज़े की बात यह है बच्चों कि मिस्टर ए के पास सौ रुपये पिछले महीने के बचे हुए हैं, तो अब ये सौ रुपये में ऐड हो जाएगा। इनके पास कितने रुपए हो जाएंगे? ग्यारह सौ रुपये हो जाएंगे। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो इनके जो महीने का खर्च है बच्चों वो तो बस नौ सौ के बराबर है। तो इस महीने इनकी सेविंग बढ़ के कितनी हो जाएगी? टू हंड्रेड। लेकिन जो मिस्टर बी को थाउजेंड मिला है, ये तो पहले सौ रुपये इनको चुकाना पड़ेगा तो बचेगा इनके पास नौ सौ। बट जिस इंसान ने पिछले महीने ग्यारह सौ में किसी तरह गुजारा किया है वो इस महीने भी कम से कम ग्यारह सौ तो खर्चेगा ही, इवन हज़ार भी खर्चेगा तो भी उसके लिए समस्या है। अब उसने इस महीने भी ग्यारह सौ खर्च दिए। अब आप देख पा रहे हैं इसकी लाइबिलिटी बढ़ के दो सौ हो गई। अब अगर पैसे का डायरेक्ट कनेक्शन आपकी हैप्पीनेस से होता तो भाई मिस्टर ए को भी हज़ार मिला हुआ है और मिस्टर बी को भी हज़ार मिला, लेकिन सेम पैसे का इस्तेमाल करके एक व्यक्ति सेविंग की डायरेक्शन में जा रहा है और एक व्यक्ति लाइबिलिटी के डायरेक्शन में जा रहा है। बच्चों ये बताओ, बेहतर इकोनॉमिक्स किसको आती हो? मिस्टर ए को आती हो। क्यों आती है मिस्टर ए को इकोनॉमिक्स? मिस्टर ए को आता है आर्ट ऑफ मैनेजमेंट। तो मिस्टर ए ने अपने रिसोर्सेस को कुछ इस तरीके से यूटिलाइज किया ताकि इनको मिल पाया मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन, और साथ के साथ इन्होंने किया खूबसूरत सा सेविंग। कितने रुपए का बच्चों? दो सौ रुपए का। इकोनॉमिक्स भी क्या सिखाता है बच्चों कि हमारी जो ज़रूरतें हैं वो अनंत हैं, लेकिन ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जो हमारे पास रिसोर्स हैं वो बड़े कम हैं। अब इन्हीं दोनों के बीच तो पूरी ज़िंदगी निकल जाती है। साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ये सब क्या सब्जेक्ट, ज़िंदगी तो घूम रही है इकोनॉमिक्स के बीच में। हर व्यक्ति इकोनॉमिक्स के चक्कर में फंसा पड़ा है। सर आमदनी अठन्नी, खर्चा रुपया, पैसा कितना भी आता है सब खर्च हो जाता है, करे तो करे क्या। अरे इकोनॉमिक्स सीखो भाई, जितना अच्छा इकोनॉमिक्स सीखोगे अपने आप पैसा बचने लगेगा तुम्हारे। तुम कहोगे सर आप पे कितना बचता है, अरे छोड़ो वो सब बातें, खैर चलो आगे बढ़ते हैं। लेकिन आपका जो सिलेबस है वो बेसिक्स वाला सिलेबस तो है नहीं, क्योंकि आप ऑलरेडी, मैं ऐसा मान करके चलता हूँ कि 11th के बेसिक्स थोड़े बहुत तो आपको आते ही होंगे, नहीं आते होंगे तो हमारे ही चैनल पे आपको मैम पढ़ाएंगी 11th क्लास की इकोनॉमिक्स, वो आपको बेसिक्स सिखा देंगी, है ना। अगर आपके सिलेबस की बात करूं तो आपका सिलेबस जो है वो है इंट्रोडक्टरी मैक्रो इकोनॉमिक्स, लेकिन बिना माइक्रो इकोनॉमिक्स को समझे आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स थोड़ी समझ आएगा। इसीलिए जो पहले क्लास की चर्चा होगी वो होगी हमारी इसके माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या होता है। लेकिन उससे पहले कुछ थ्योरेटिकल नोट्स हैं जो हम देख लेते हैं। जैसे कि देखिए, what is economics all about? So the science of economics was born with the publication of Adam Smith. Adam Smith ने एक बुक लिखी बच्चों by the name of An Inquiry into the Nature and Causes of Wealth of the Nation 17. लेकिन सवाल उठता है कि सर फादर ऑफ इकोनॉमिक्स हम एडम स्मिथ साहब को कहते हैं, एडम स्मिथ साहब तो नज़र में आए 1776 में, क्या उससे पहले इकोनॉमिक्स थी नहीं? बिल्कुल इकोनॉमिक्स थी भाई। जो हम आपका जो सिलेबस है बच्चों वो मॉडर्न इकोनॉमिक्स पढ़ाता है। Father of economics Adam Smith तो है, but Adam Smith is father of modern economics. इसके पहले भी इकोनॉमिक्स थी भाई। इकोनॉमिक्स तो भाई लेन देन सिखा रहा है, रिसोर्स का मैनेजमेंट सिखा रहा है, तो धरती जब से चली आ रही है तब से इकोनॉमिक्स चला आ रहा है। लेकिन आपका सिलेबस कहाँ आइसोलेटेड है? वो आइसोलेटेड है मॉडर्न इकोनॉमिक्स। तो एडम स्मिथ साहब जो हैं वो फादर ऑफ मॉडर्न इकोनॉमिक्स कहलाते हैं।
फिर देखिए, Adam Smith is known as the father of economics. At its birth the name of economics was political economy. अब पुराने समय में इकोनॉमिक्स को पॉलिटिकल इकोनॉमी माना जाता था। एडम स्मिथ भी जो थे वो पूरी तरह इकोनॉमिस्ट नहीं थे, वो भी एक पॉलिटिशियन थे, तो उनका जो इकोनॉमिक्स का अप्रोच था वो डायरेक्टली पॉलिटिक्स से कनेक्ट। लेकिन आज यदि आप इकोनॉमिक्स को देखें तो इसका अप्रोच बहुत बदल चुका है, ये पॉलिटिक्स से बहुत ऊपर उठ चुका है, इसीलिए पुराने समय में इसको कहते थे political economy. Towards the end of 19th century there was definite change from use of political economy to economics. यानी सेवनटीन्थ सेंचुरी से लेकर के नाइनटीन्थ सेंचुरी तक ये पॉलिटिकल इकोनॉमी कहलाई, लेकिन उसके बाद आफ्टर नाइनटीन्थ सेंचुरी ये पॉलिटिकल इकोनॉमिक्स से किसमें कन्वर्ट हो गई? इकोनॉमिक्स में कन्वर्ट हो गई। Towards the end of 19th century there was a definite change from use of word political economy to economics. अभी अभी हमने जाना, और ये तो देखो बच्चा बच्चा जानता है कि the word economics was derived from Greek word oiko. Oiko का मतलब होता है बच्चों हाउस होल्ड, और नोमोस का मतलब होता है मैनेजमेंट। तो हाउस होल्ड मैनेजमेंट, एक हाउस होल्ड करता क्या है भाई? रिसोर्स को मैनेज करता है, अपने रोजमर्रा के खर्चे निकालता है, खुद को बेहतर से बेहतर लाइफ स्टाइल देने की कोशिश करता है, जितनी भी उसकी आमदनी है उसी के अंदर। Thus, the word economics was used mean home management with limited funds available in the most economical manner possible. तो कंक्लूजन क्या निकला कि इकोनॉमिक्स हमें क्या सिखाता है कि कैसे हम अपने अनलिमिटेड वांट्स को अपने लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ कुछ इस तरीके से एडजस्ट करें ताकि हमें मिल सके मैक्सिमम पॉसिबल सेटिस्फैक्शन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आइए शुरू करते हैं आज की class micro economics and macro economics. देखिए मजे की बात तो ये है कि हमेशा से इकोनॉमिक्स में डिवीजन नहीं हुआ। इकोनॉमिक्स जो थी वो सिर्फ इकोनॉमिक्स। एक व्यक्ति आए मिस्टर रैगनर, मिस्टर रैगनर फ्रिश नाम है इनका। रैगनर साहब आए जिन्होंने माइक्रो और मैक्रो वर्ड को क्वाइन किया। अब बहुत सारे बच्चे इस कंफ्यूजन में रहते हैं कि सर नहीं, माइक्रो मैक्रो तो देने वाले जो थे वो जे एम कीन्स साहब थे, जॉन मेनार्ड कीन्स। लेकिन ऐसा नहीं है बच्चों, अनडाउटेडली माइक्रो और मैक्रो को बहुत ज्यादा पॉपुलर करने वाले व्यक्ति साहब थे, लेकिन क्वाइन करने वाले, माइक्रो मैक्रो शब्द का इस्तेमाल करने वाले पहले व्यक्ति मिस्टर रैगनर साहब। लेकिन इन दोनों में फर्क क्या होता है? देखिए, जब इकोनॉमिक्स थी, सिर्फ इकोनॉमिक्स थी बच्चों, यानी कि जब माइक्रो और मैक्रो का डिवीजन नहीं था तो प्रॉब्लम्स का भी डिवीजन नहीं। दिक्कत ये आती थी बच्चों कि छोटी समस्या कौन है और बड़ी समस्या कौन है, इसमें समाधान किसका ढूंढा जाए ये समझ में नहीं आता था। जैसे एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं कि मान लीजिए कि आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं, जॉइंट फैमिली में रहते हैं और इस जॉइंट फैमिली के अंदर काफ़ी लोग रहते हैं, ए रहते हैं, बी रहते हैं, सी रहते हैं, डी रहते हैं, ई एफ रहते हैं, टी रहते हैं, एच रहते हैं, आई रहते हैं, जे रहते हैं, के रहते हैं। ठीक है, कितने लोग हो गए बच्चों? दस लोगों का परिवार है, एक जॉइंट फैमिली है और ये दस लोग साथ रहते हैं। घर में सभी बेरोजगार बैठे हैं। तो जो सबसे सीनियर मेंबर हैं वो मिस्टर ए हैं, ये करता है, आपको पता होगा। ज्वाइंट फैमिली के सबसे जो सीनियर मेंबर होते हैं उनको क्या कहते हैं? कर्ता कहते हैं। ए से पूछा जाता है, बी से पूछा जाता है कुछ क्यों नहीं करते हो, तो ये कहता है सी भी कुछ नहीं करता है। ए कह रहे हैं परिवार आगे बढ़ ही नहीं रहा है, तो बाकी लोग कह रहे हैं कोई कुछ करता ही नहीं है तो परिवार कैसे आगे बढ़ेगा। सर ये समझाते हैं, यार तुम सब एक दूसरे पे क्यों ध्यान दे रहे हो, तुम सब अपने ऊपर ध्यान दो ना, तुम सब अपनी अपनी पहले इंडिविजुअल समस्याओं से लड़ो, अपनी अपनी पर्सनल समस्याओं से लड़ो। जब तुम सब इंडिविजुअली ग्रो कर जाओगे तो हमारा घर परिवार तो ऑटोमेटिकली ग्रो कर जाएगा ना। नहीं तो इस तरह तो हर व्यक्ति एक दूसरे को ब्लेम करता रहेगा और परिवार कभी आगे बढ़ ही नहीं पाएगा। इसीलिए बच्चों, छोटी समस्या अगर सॉल्व होती रहे तो बड़ी समस्या कभी आएगी ही नहीं। अगर आप रोज दो तीन घंटा सेल्फ स्टडी करते रहे तो आपको एक एक दिन बीस घंटे पढ़ने की आवश्यकता पड़ेगी ही नहीं। इसीलिए इकोनॉमिक्स में एक समस्या ये आई कि समझ नहीं आ रहा था कि बड़ी समस्या को देखा जाए या छोटी समस्या को देखा तो माइक्रो और मैक्रो का डिवीजन किया गया कि भाई देखो, जो छोटी समस्या है वो इंडिविजुअल लेवल पे खत्म हो जानी चाहिए। जैसे हर व्यक्ति को सोचना चाहिए कि भाई मैं कितना कमाऊं, मेरा काम कैसे चले, मैं अपने बिजनेस को कैसे आगे बढ़ाऊं, मैं ऐसा क्या करूं कि मेरी सैलरी आगे बढ़ जाए, मैं ऐसा क्या करूं कि मेरी कंपनी आगे बढ़ जाए। तो जब तक मैं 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 मेरा शब्द इस्तेमाल होता रहा, माइक्रो चलता रहेगा। लेकिन जैसे ही मैं बोला हमारा देश तरक्की करना चाहिए, हमारे देश की महंगाई कम हो जाए, हमारी सरकार को हमारे लिए ये करना चाहिए, सभी लोगों को रोजगार मिलना चाहिए। ये क्या हो जाएगा? ये मैक्रो अप्रोच, यानी मैं से हम में कन्वर्ट होंगे तो क्या बन जाएगा? मैक्रो अप्रोच बन जाएगा। यानी अगर मैं इंडिविजुअली बात करूँ तो वो एक माइक्रो अप्रोच, और मैं एग्रीगेट कर दूँ इन सबको, छोटे छोटे माइक्रो अप्रोचेस को इकट्ठा करके एक कर दूँ, तो इकट्ठा करने को क्या कहते हैं बच्चों? एग्रीगेट करना। तो एग्रीगेट कर दूँ तो क्या बन जाएगा बच्चों? मैक्रो अप्रोच। तो माइक्रो मैक्रो कुछ अलग अलग नहीं है, आज भी इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स ही है, बस माइक्रो का ही सम टोटल मैक्रो। समझ आ रही है बात? भाई देखो, ये सारे लोगों को जब जॉब मिलेगा ऑटोमेटिकली परिवार ग्रो कर गया कि नहीं? तो पूरा का पूरा परिवार अपने आप में एक मैक्रो बनेगा और ये सभी लोग इंडिविजुअली माइक्रो बनेंगे। अगर भारत में रहने वाला हर व्यक्ति रोजगार पाले, हर व्यक्ति उन्नति तरक्की कर ले, तो देश की गरीबी अपने आप खत्म हो जाएगी कि नहीं? देश अपने आप रिच हो जाएगा कि नहीं? देश में रहने वाले लोग यदि रिच हो जाएँगे बच्चों तो देश क्यों नहीं रिच होगा? देश भी अपने आप रिच होगा। तो पर्सनली आप रिच होइए, इंडिविजुअली आप रिच होइए, माइक्रो अप्रोच है, आप लोगों की सहायता से देश भी रिच हो जाएगा। मैक्रो अप्रोच है तो माइक्रो मैक्रो कुछ अलग थोड़ी है, बस समझने के लिए इन्हें अलग किया गया है। माइक्रो का ही तो सम टोटल मैक्रो हो रहा है आपके सामने कंक्लूजन। तो बेसिक डिफरेंस आपको समझ में आया माइक्रो और मैक्रो में? देखिए क्या लिखा, before 1930 there was only one economic, कोई माइक्रो मैक्रो नहीं। Ragnar Frisch coined the word, देखो क्या लिखा है, कॉइंड, नामकरण करने वाला व्यक्ति रैगनर फ्रिश, जिन्होंने माइक्रो और macro in 1933 to denote two branches of economic theory, namely micro economics and macro economics. तो याद रखिएगा बच्चों, कीन्स साहब नहीं है जिन्होंने क्वाइन किया। अनडाउटेडली कीन्स साहब ने पॉपुलर तो बहुत किया, लेकिन कीन्स साहब ने क्वाइन नहीं किया था बच्चों। क्वाइन करने वाले व्यक्ति तो कौन थे? रैगनर साहब। अब चलिए माइक्रो इकोनॉमिक्स, देखिए कॉन्सेप्ट समझने के बाद तो नोट्स बस एक हिंदी की कहानी है और कुछ भी नहीं है। कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया है, आइए जरा नोट्स को देख लेते हैं। The word micro is derived from Greek word micros, जिसका मतलब होता है स्मॉल। अच्छा, आप सोचते होंगे हर चीज ग्रीक से ही क्यों आती है। देखिए, इस धरती की सबसे पुरानी भाषा ग्रीक है, बाकी जितनी भी भाषाओं ने जन्म लिया वो कहाँ से लिया? ग्रीक से। तो हर चीज का ट्रेस कहीं ना कहीं ग्रीक से हमें मिल जाता है। तो micro economics deal with small segments of the society. Small segment मतलब भाई अपना पर्सनली देखो क्या क्या करना है।
है ना। देखिए micro economics is defined as the study of behaviour of individual decision making unit. अरे कंज्यूमर तुमको क्या खरीदना है तुम अपना सोचो। रिसोर्स ओनर एंड फर्म, व्यापारी अपना सोचे कि उसे कैसे प्रॉफिट कमाना है, उसे समाज कल्याण करने की जरूरत नहीं है, वो अपने पर ध्यान दे। वो अपने पर ध्यान देगा तो वो तो खुद ही समाज का हिस्सा है। अगर सभी समाज के लोग ग्रो कर जाएँगे तो समाज तो अपने आप ही ग्रो हो जाएगा बच्चों, सोसाइटी अपने आप ही ग्रो हो जाएगी। फिर देखिए अगर मैक्रो इकोनॉमिक्स की बात करें तो the word macro is derive from Greek word macros which means large. बड़े मुद्दे कहाँ सॉल्व होंगे? मैक्रो इकोनॉमिक्स में। तो macro economics deal with aggregative economics, सबको इकट्ठा कर दीजिए, एग्रीगेट कर दीजिए, माइक्रो को टोटल कर दीजिए तो क्या बनता है? मैक्रो। वो एक एग्रीगेटिव इकोनॉमिक्स होता है। तो micro economics is defined as the study of overall economic phenomena such as problem of full employment. अब भाई ये तो पूरे देश की समस्या है, तो मैक्रो है, जीएनपी पूरे देश का होगा, कोई एक आदमी का जीएनपी थोड़ी होता है। Saving, investment, aggregate consumption, aggregate investment, economic growth, ये सारे जो मुद्दे हैं जो इंडिविजुअली सॉल्व हो ही नहीं सकते। तो भाई जो इंडिविजुअली नहीं सॉल्व हो सकते तो कैसे सॉल्व होंगे? एग्रीगेट वे में सॉल्व होंगे, और अगर इकट्ठा करके सॉल्व होंगे, एग्रीगेट वे में सॉल्व होंगे, मैक्रो हो जाएँगे। भाई दूल्हा आ गया, अकेला थोड़ी आएगा, बाराती लाएगा, एग्रीगेट में आएगा, झुंड में आएगा, है ना। तो कुछ समस्याएँ हैं जो एग्रीगेट में ही सॉल्व होती हैं। अब आइए एक डिफरेंस टेबल है हमारे सामने माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स में। तो फर्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं, micro economics is that part of economic theory which studies the behaviour of individual units of an economy. और मैक्रो के बारे में क्या बोला, is that part of economic theory which studies the behaviour of aggregate of the economy as. यहाँ देखिए बोला डिमांड एंड सप्लाई। अब देखो खुद ही आंसर दे रहा है, अगर माइक्रो में डिमांड एंड सप्लाई बोल रहे हैं तो यहाँ एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई, यानी सम टोटल ही तो कर रहा है, इकट्ठा ही तो कर रहा है। तो कंक्लूजन क्या निकल रहा है सर, मैक्रो कुछ अलग से थोड़ी है, माइक्रो का ही सम टोटल मैक्रो है। भाई मेरी डिमांड आपकी डिमांड माइक्रो है, सारे देश की इकट्ठे डिमांड ले लीजिए, एग्रीगेट कर दीजिए, इकट्ठा कर दीजिए, तो वही चीज क्या बन गई, एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई। फिर देखिए इसका एम क्या है, the aim to determine price of commodity और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। देखिए स्वाभाविक है कि माइक्रो इकोनॉमिक्स में इंडिविजुअल यूनिट्स की बात होती है, इंडिविजुअल बिजनेसमैन की बात होती है। वो क्या करने में लगा हुआ है, वो कीमत निर्धारित करने में लगा, प्राइस बनाने में लगा हुआ है। तो माइक्रो इकोनॉमिक्स किस चीज के लिए लड़ता है, प्राइस मेकिंग के लिए लड़ता है। लेकिन ये लड़ता है कि देश में रोजगार कैसे बढ़े, इंप्लॉयमेंट कैसे बढ़े। It assume all the macro variable to be constant. देखिए जब हम माइक्रो पढ़ते हैं तो हम मैक्रो के वेरिएबल यानी मैक्रो वाली चीजों को कांस्टेंट लेके चलते हैं। जब हम मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं तो माइक्रो वाली चीजों को कांस्टेंट लेके चलते हैं। एक समय में किसी एक चीज को ही कैरी करिएगा ना, दोनों चीज को मिक्स करिएगा तो कोई कंक्लूजन नहीं निकलेगा। तो जब माइक्रो पढ़ेंगे तो मैक्रो को साइड रखेंगे, मैक्रो पढ़ेंगे तो माइक्रो को साइड रखेंगे, ठीक है। इसको प्राइस थ्योरी भी बोलते हैं।
ठीक है, नोन एज प्राइस थ्योरी, और इसको बोलते हैं थ्योरी ऑफ इनकम एंड। अब यदि बच्चों कंपैरिजन की बात करें तो इन दोनों में डिफरेंस क्रिएट करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि माइक्रो और मैक्रो पे डिपेंडेंट है। तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि ये इंडिपेंडेंट है, आप ये कहोगे कि ये इंटरडिपेंडेंट है। इसलिए क्या लिखा, डिफरेंस क्रिएट कर देना तो थोड़ा मुश्किल है। What is macro from economist point of view is micro in the context of the world. It is difficult to say which is more important, both have their own significance. Micro और मैक्रो दोनों का अपना अपना सिग्निफिकेंस है। प्रोफेसर सैमुअल्सन कहते हैं knowledge of both is absolutely vital. आपको माइक्रो और मैक्रो दोनों की ही नॉलेज रखनी पड़ेगी और दोनों एक दूसरे पे निर्भर करते हैं। माइक्रो होगा तभी तो मैक्रो होगा बच्चों, कई बात समझ। तो ये डिफरेंस था बच्चों माइक्रो इकोनॉमिक्स में और मैक्रो इकोनॉमिक्स में। ऑल्दो ये आपका फोकस्ड सिलेबस नहीं है, बट माइक्रो मैक्रो में फर्क तो समझ में आ जाए तब तो मैं मैक्रो इकोनॉमिक्स को आगे बढ़ाऊं। तो आई होप आप लोगों को फर्स्ट क्लास समझ में आई होगी। कोई भी डाउट है, परेशानी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। धीरे-धीरे क्लासेस और इंटरेस्टिंग हो जाएगी, आप हमारे साथ रेगुलरली जुड़े रहिएगा। अ, इसके बाद हम डायरेक्टली मैक्रो इकोनॉमिक्स का जो सिलेबस है वो नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट करेंगे। आज तो जान पहचान की क्लास थी, थोड़ा आप मुझे जान जाइए, धीरे-धीरे मैं भी आप लोगों को जान जाऊंगा। फिर हम नए-नए सेशंस में मिलते रहेंगे और आपको कुछ ना कुछ सिखाते रहेंगे। तब तक के लिए बच्चों थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.